जहीन लास लास में हम लोग तिुक्तिरिक लैंट देखे थे प्यूस करति के बारें पडे थे और उन से सरावित होने वाले हॉर्मून कए कारें पढflr dinner तो भी होर्मोन पर हमुद कारें वर्म कज़ें हुर्मोन वर्मून वर्मोन देख ति runtime समान ब्रिंधी को क्या करता है नीवयंचेट करता है इसके सीक्रेशन के कारण क्या होता है से कि ब्रिदी के मात्रा बढ़ती है और कि सरी उस vertically हुर्वेट कीमाग्या यह च model RAPT प्रोलेक्टिन काते हैं और यह जो प्रोलेक्टिन होर्मोन होता है यह भी अग्रेप्यूस ग्रंथी से सरावित होता है प्रोलेक्टिन का काम क्या होता है इसमें लिख सकते हैं प्रोलेक्टिन मादा में अस्तर ग्रंथियों के विकास के विकास के क्रिया को नियंत्रित करती है जो फीमेल होते हैं फिमेल में जो मैमेरी ग्लेंड होता है उस मैमेरी ग्लेंड के डिफिलोप्मेंट में ऊतीजक हर्मोने ही इसको फोलिकल उतीजक हॉर्मोने करते हैं और इसका नारेबा माला में कार्य होता है अलग अलग होता है और हम दोग नर में देखें तो नर में एफ्पश हर्मोन नर में एप एस होर्मोन ऑगा सुक्रानु जनन सुक्रानु जो होता है नर विखमक होता है सुक्रानु जनन की क्रिया में सहःता करता है स्कुयानु जरनी की ख्रिया में सहायता करता है वह ही अगर मादा में देखें तो मादा में एफेस एज ग्राफी पुटक ग्राफी पुटक के दिखास में सहायता करता है ग्राफी पुटक के दिखास में सहायता करता है ग्राफी पुटक क्या होता है तो जो अंडानों निकलता है फीविल के अंदर जो अंडानों का निर्मान होता है वो अंडानों क्या होते हैं परिपक को होते हैं और जब वो परिपक को होते हैं तो उनके चार ओर क्या होता है कोसिकाओं के कई छोड़े चोड़े परतों का निर्मान होता है इस प्रकार से कर करता है इसके बाद निक्स्ट होर्मून जो आता है तो आता है एलेच का पुरा नाम होता है ल्यूटिनाइजिंग हटमों हरुटिनिक का पुर्मून उस हार्मोन के संस्राइशन को क्या करता है और मादा में क्या करता है और मादा में किया रिया मन में क्या करता है मासिक Prophet करें 14 दिन होता है उस दोना में क्या होता है मादा में एक अडानू अडासय से बाहर निकलता है और अडासय से अडानू को बाहर निकल लेकि क्रिया को उनको क्या रोलते हैं अंडोत सर्जन रोलते हैं और उस अंडोत सर्जन में जिसायता होर्मून करता है वह कौन से करता है इसमें लिख सकते हैं नर में नर में या या क्या इसमें लिख सकते हैं नर में एलेच नर जनन हर्मोन हर्मोन एंड्रोजन नर जनन हर्मोन एंड्रोजन और इसी एंड्रोजन को क्या बखते हैं टेस्टे एस्टेरॉन के संसलेशन को कि संसलेशन को प्रेरित करता है उन्हीं मादा में इसका काल लिखें तो मादा में इलेच अंडोज सर्जान क्यां करता है उन्हीं डाणुप है अ्जा जो अंडोज सर्जान की KIRICA में किया की KRIICA में सहायता करता है कि अहीं को नोड़ कर लिए इसको कि आधकर कि कि अभी तक हम लग पढ़ रहे थे वह अग्र प्यूस करन्थी कि सरावित पार्मून के कारे पर्ष्य प्यूस गरंथी से स्रावित हर्मून के कारे पर्ष्य प्यूस गरंथी से दो हर्मून स्रावित होता है पहला है ओक्सी तोसी यह जो ऑक्सी तोसी यह जो ऑक्सी तोसी होता है इसका काम क्या है यह मादा में बच्चों के जन्म होता है बच्चों के जन्म के समय क्या करता है सहता करता है और साथ ही साथ बच्चों के जन्म के बाद जो दुग दस्राव की किरिया होती है उस क्रिया में ये क्या करता है उसको नियंद्रित करता है उसको प्रेडित करता है इसमें लेख सकते हैं ओक्सिटोसी में या मादा में बच्चों के जन्म के समय सहायता करता है सहायता करता है तथा दुग्द गरंथियों से दुध गरंथियों से दुध स्राव के क्रिया को प्रेडित करता है प्रेडित करता है ये ओक्सिटोसीन का काम इसके बाद आगे दुसरा बॉर्मोन देखे जो यहां से और हर्मोन ता इसका नाम है ए दिएज को बुलते हैं इंटी डाइ यूरेटिक एंटी डायूरेटिक हर्मोन और यह जो अन्ती डायूरेटिक हर्मोन है यह विरिक नलिका जो पिडनिका न्यववर्मोन बरायते हैं हम लोग उसी प्रीक नलिका कर दुरस्त कुंडलीत भाग होता है यह संगरहार नलिका और यह जो भाग है इसको दुरस्त कुंडलीत भाग बोलते हैं यहीं पर वो क्या करता है इस दुरस्त कुंडलीत भाग पर कार्य करता है और जालेवं खनीज के और सुसन में क्या करता है सहायता कर इसमें लिख सकते हैं एडियाज के काले में यहां हॉर्मून यहां हॉर्मून ब्रीक के ब्रीक न लिखा के दुरस्त कुंडलित भाग से जल एवं खनीज के अवसुसन में सहायता करता है नूटकर इसको इसके बाद रखते हैं एक और हॉर्मून सुलाविस होता है प्यसुरंथी के मद्य भाग से और वह है अपने सरीर के कर लेते हैं जिसे वह अपने आपको दुस्मनों से सुरक्षित रख सके ठीक है यह क्या होता है दुस्मनों से सुरक्षित अपने आपको रखने के लिए बहुतत है जिकाल्सरा दूसरा सब्क्रोंसी में साजिता करता है अंच सुर идет से स्रावित होता है होता है इस प्रकार से क्या होता है यहां पर मौझूद होता है यह वास्तविक डाइग्राम नहीं है इस प्रकार से सब्सक्राइब अब्सक्राइब जोड़ने काक रहा काम दोटे हैं यह जो पिंदक सब्सक्राइब काम करता है इसको हम वो इस थर्फमस करते हैं और यह जो इसको हम वोग क्या दोना हिस वास थायारिकनी नीचे क्या होता है यह मौजुद होते हैं और थायारिकनथी के या द्वी पिंडक संद्चना जो स्वास नली में लेरिंग्स जो होता है वो स्वार्यात्र को करते हैं लेरिंग्स के ठीक नीचे मौजूद होता है इसी में लिखेंगे थाइराइड ग्रंथी के दोनों पिंड थाइड ग्रंथी के दोनों पिंड आपस में किसे जुने होते हैं इस थमस से द्वारा इस थमस द्वारा जुड़े होते हैं आपस में इस थमस द्वारा क्या होते हैं जुड़े होते हैं अब अगर बात करते हैं कि इस थाइराइड ग्रंथी से थाइरोक्सीन हर्मोन के कमी के करन क्या होता है घेंगार होता है यह मैं आपके पारवर पुछता है इसमें लिख सकते हैं थाइराइड ग्रंथी से थाइराइड ग्रंथी से थाइरोक्सीन हर्मोन स्रावित होता है जिसके कमी के कारण घेंगारोग ग्वाइड इसको बोलते हैं ग्वाइड रूमोन होता है जब हमारे सिर्पे आयोदीन की कमी हो जाती है तो उससी सिर्फी में थाइरोक्सीन हर्मोन कम मातरा में बनता है तो उसके मातरा को बढ़ाने के यहां पर मौजूद है इस परकार से मास आपर पर क्या धाता है और उसकी क्या बहुत है कि आप घंगार की कार्व हो रहा है थाइलोकसीन हर्मोन के कमी कार्व हो रहा है और दूसरा कुछिता है कि थायोक्सीन हर्मोन के संसलेशन के लिए किस सत्त्तों की आसकता होती है तो आयोडीन की आसकता होती है एक पॉइंट और ताइरुक्सीन निर्माद के लिए आइओडीन थायोडीन के लिए आइओडीन की आवसकता होती है। इसके बाद पूशने वाल थे वो बता दिये। इसके पारे हम लोग पढ़ेंगे। पहले आप इसको नोट करें इसको बना लेना है डाइग्राम को और इसको नोट कर लीजे। इसको नोड करिए इसके बाद इसके कारे देखते हैं जा लेंगे थाइलोकसीन के नीटिश होता है तो पहला काम होता है यह वी मर क्या होता है उसका पूरा नाम होता है बेसल मेताबोलिक रिड को नियांतोरित करता है मेताबोलिक में होता है एमाउंट फ क्याल्री कर्योप हमारा सरीर किसी काम को करने के लिए कितना मात्रा में और यदिक रूपयों करने केあと वात आदू करता है दूसरा काम होता है यह कार्बो हाइड्रेट कार्बो हाइड्रेट वसा एवं प्रोटीन के उपाप्चयन में की लिए आपह मतलब होता है उनके निर्मान में अंब गटन हो रहा है उनका तूट रहे हैं उसको हम उन्हों क्या खूलेंगे यह रख्त में गुलकोज के अस्तर को बढ़ाता है इसी लिए इसको डायबीटोजनिक होरमोन कहते हैं इसलिए का मतलब इससे क्या होता है अगर यह कुलकोज के अस्तर को क्या करता है पढ़ाता है यह जो होता है और उस अर्वी सी के निर्मान में क्या करता है सहायता करता है सहायता करता है अर्वी सी के निर्मान में सहायता करता है इसके बाद देखें हम लोग यह मेटा मॉर्फोसीस मेटा मॉर्फोसीस का हिंदी होता है कयांतरन की क्रिया में सहायता करता है यह कयांतरन क्या होता है जो मेठक का लारवा होता है तो उसका पूंच होता है लेकि जब लारवा ब्यस्क में बदलता है तो उसका पूंच गया बजाता है तो लारवा ब्यस्क में कब बदलता है ज किरिया को ही क्या बोलते हैं और उसके फुर्मोन्स बोलते हैं कि यहां से मेधग से थाइराइड यो टेड़ लारवा है उसके ठाइराइड ग्रंथी को क्या कर दिया जाए हिए उसमें कौन सी क्रिया नहीं होगी जो लारवा वो भी असके में नहीं बद लेगा कियोंकि क्यांतरन की क्रिया उसमें नहीं होगी थाइरोषिन होर्वोन के कार्ये हैं इसको क्या कर लीजे नोट कर लिए है कि नेक्स आता है एदिंग कि आरा थायड ग्रंथी कि आ अन्सक्राइब ग्रंथी तो थे थायड ग्रंथी अब अब सुग मैं युद्ध यूद्ध होताए जब मुझी तो अन्सक्राइब निट्राइग्राम बनेगा उसमें थोड़ा सारे चेंजेज करेंगे हम इस प्रकार से करें ऐस्में देखिए तो यह वाला इसा पर्टी में उपर चला गया है पिछे वाला भाग आपको आगे दिखाई दे रहा है अब इसी पिछए वाले भाग में क्या होता है दोनों पाली जो होते हैं थाइड गृता है एक पे जोड़ा पर थाइराइड गृता थी जो चार चार यहां पर जो सरफना आपको दिखाए दो बनाएं यहां यह कौन सा गृती है पाराइड गृती है अगर हम लोग इसको दिखा जाए तो पराइड गृता है यहां पर दिख सकते हैं कि यह मतर के समान पालियुक्त पालियुक्त का मतला होता है लोग में बठा होगा पालियुक्त गरंथी है जो थाइराइड गरंथी के ठीक पीछे पीछे मौझूद होता है यहां से यह राम है तो और उस हर्मोन का काम है वह हमारे सरी में कैल्सियम के अस्तर को क्या करता है नियंत्रित करता है उसके अस्तर को बढ़ाने का काम करता है हम और वह पैरा थाइराइड होर्मोन कहां से सक्रिट होता है एक ड़ा ग्रंथी से शुल ली सकते हैं है लगाई है आदाटी से पारत हाइडाइड होर्मून जिसको सौट हो लोग टी टी एच कहते हैं स्रावी तो होता है स्रावी तो होता है जो रॉक्त में कैल्सियम की मातरा को संतुलित करता है कैल्सियम की मातरा को क्या करता है संतुलित करता है इसको नूट कर लिए उसको ड्रो कर लिएगा जाए है नेक्स घरता है अड्रेनल गरंथी आड्रेनल गरंथी योग तो गरंथी यह कंदि और वी उपनी भागो感 होता है उसी प्रतेक ब्रीक के अग्रभाग में अग्रभाग या उपरी भाग में इस्थित ग्रंथी ग्रंथी को एड्रिनल ग्रंथी कहते हैं इसके दो भाग होते हैं इसके दो भाग होते हैं पहला भाग जो होता है उसको बोलते हैं कोटेक्स और यह जो कोटेक्स होता है यह बाहरी भाग होता है कि और वां दुसरा जो अग्रांथा को में वांटरिक भाग होता है सपाने कोशीस कर रहें अब इस यूंचें और यह जो आंत्रीक भाग को हम लोग क्या बोलते हैं मेडूला कहते हैं अब यह जो कॉर्टेक्स होता है कोर्टेक्स यहां से तीन हर्मोन सिक्रीट होते हैं एक होता है कोडिक वाइट जो मिंद्यल आटिक्वाइड से और थन्ट नाम है कि एयुद्या हुआ है अब्ले जबकि मेडूला से दो हॉर्मोन होता है एक होता है एक क्या इसी को बोलते हैं यह सब किताब में दिया हुआ है और दुसरा हॉर्मोन यहां से क्रीट होता है नाम है नौर एड्रीनलीन नौर एड्रीनलीन यह इसिको बोलते है नौर एड्री नेफरीन यह 2 हॉर्मोन कहां से सिठी और 20 लान को चैंति क्या इस स्थिंथाज planes जो प्लाम होता है किमा यह हुग है किड्नी के डिनеци के आगर में इसक्राइं को हौते हैं फारी भांकों होताय होता है कि अधिक प्रफिक से तीन होर्मून सीक्रिट होता है और नाम होता है और नाम होता है और ड्योख से कर दिए इसे ही पना देना है कि अब यह जो एड्रिनल गृंथी है जो होता है उसके जो नाम होते हैं उसी के नुसार उनके काम हो जिसे गुलुको कोटिक वाइट से तुझे कार्वाइट वसा है वो प्रोटीन के उपाप्षयन में सहता करता है मिंडलो कोटिक वाइट जो है किया करता है तो इस प्रकार से नाम के नुसार है क्या होते हैं कार्य होते हैं तो यह कार जो है और अगरी क्लास में पढ़ेंगे आज के लिए इस क्लास में इतना ही तब-तर के लिए धन्यवाद